हेलो दोस्तों, मैं हूं अभिषेक और GadgetsToUse के इस नए वीडियो में मैं आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे Jio Phone Next एक स्कैम है और कैसे आपको इस स्कैम से बचना है, क्यों आपको Jio Phone Next ना तो खरीदना है और ना ही किसी को खरीदने देना है, क्योंकि एक तरह से कुछ ऐसा बनाया है यहाँ पे रिलायंस जियो ने इस फोन को कुछ इस तरह से वो सेल कर रहे हैं कि वो जो पुअर पीपल होते हैं ना, जिनके पास पैसा कम होता है, फोन खरीदने के पूरे पैसे नहीं होते हैं, उन लोगों को एक तरह से कॉन्ट्रैक्ट के माया जाल में फंसाने का तरीका है Jio Phone Next. तो आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको आठ रीजन बताऊंगा जिसकी वजह से आपको Jio Phone Next ना तो खरीदना है और ना ही किसी को खरीदने देना है। चलिए शुरुआत करते हैं और बात करते हैं एक एक करके सारे कारणों के बारे में। दोस्तों पहला रीजन Jio Phone Next को ना खरीदने का है, इसका बहुत ही पुराना हार्डवेयर 2019 में ये प्रोसेसर आया था और अब 2021 में आपको इस प्रोसेसर से एक एंट्री लेवल जियो फोन मिल रहा है, जो कि अगर आपने कुछ वीडियोस देखे होंगे तो आपको दिख रहा होगा कि कितना स्लो है ये फोन, कितना लैग करता है, कितना हैंग करता है। एक तरह से नॉन यूजेबल हो जाएगा ये फोन अगर आप इसे खरीद के यूज करते हैं दो तीन महीने तक भी। और यहां पे एक और बात बहुत जरूरी है जानना कि इस प्रोसेसर के साथ चाइना के अंदर स्मार्ट वॉचेज आती हैं, वेरेबल्स आते हैं, जो कि यहां पे आपको एक स्मार्टफोन के अंदर दिया जा रहा है। तो डेफिनेटली स्मार्टफोन के हिसाब से इसका प्रोसेसर बहुत ही स्लो है, लेकिन आगे आने वाली जो डिटेल्स है ना वो आपको और भी चौंका देंगी। शायद स्लो फोन से फिर भी आप काम चला लें, लेकिन जो आगे मैं बताने वाला हूं वो सुन के आप डेफिनेटली सरप्राइज हो जाएंगे। दोस्तों इससे पहले जितने भी जियो फोन आए हैं उनमें एक ही सिम स्लॉट होता था, तो वहां पे आप जियो सिम लगाते थे। इस फोन में तो दो सिम स्लॉट हैं, तो यानी कि ये डुअल सिम है, जो कि एक अच्छी बात है। लेकिन बुरी बात यहां पे यह है, हिडन बात यहां पे यह है कि इस फोन में भी आप सिर्फ और सिर्फ जियो सिम ही यूज कर पाएंगे। यहां पे दो स्लॉट में से पहले स्लॉट में आपको सिर्फ और सिर्फ जियो सिम ही यूज करना है और डेटा भी सिर्फ उसी स्लॉट में चलेगा। यानी कि दूसरे स्लॉट में अगर आप कोई और सिम कार्ड डालते हैं जो कि एयरटेल, वोडाफोन या किसी भी और का होता है, तो वहां पे कोई डेटा आपका नहीं चलेगा। और ये कमाल की बात तब भी है जब आप फोन को पूरा पैसे दे के खरीद लेते हैं और उसके बाद भी आप फोन को अपने हिसाब से यूज नहीं कर पाएंगे, यानी कि वो फोन हमेशा जियो का ही रहेगा पूरे पैसे देने के बाद भी, चाहे आप ईएमआई पे दें या फिर आप पूरे पैसे दे के खरीदें इस फोन को, आप जियो सिम के अलावा कोई भी और सिम कार्ड इस फोन में यूज नहीं कर पाएंगे, खासतौर से डेटा के लिए। दोस्तों तीसरा हिडन सीक्रेट्स है यहां पे फाइनेंसिंग ऑप्शंस, जो कि इस फोन के साथ आपको मिलते हैं। अब इस फोन को खरीदने में आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, या तो आप पूरे पैसे दे दीजिए और फोन ले लीजिए, उस केस में ये फोन आपको साढ़े छह हजार का पड़ता है। साढ़े छह हजार रुपए का बिल्कुल भी वर्थ नहीं है ये फोन, और इस प्राइस में कुछ और अच्छे फोन्स आपको मिल जाते हैं जिनके बारे में मैं आगे बताऊंगा। लेकिन यहां पे जो फाइनेंसिंग मॉडल है उस मॉडल के अंदर ये फोन आपको आठ हजार या नौ हजार का पड़ता है, और इवन यहां पे आपको बाइंड कर दिया जाएगा कि आपको हर महीने रिचार्ज कराना ही है। तो एक तरह से फोन को इस तरह से बना के बेचा जा रहा है कि फोन तो बेकार है, लेकिन आपको कंपेल किया जाएगा कि भैया आप पैसे दीजिए इसके ईएमआई के, उसके बदले में आपको डेटा मिलेगा, वो आप यूज करें ना करें, लेकिन ये पैसे देना कंपलसरी है। और चौथा पॉइंट यहां पे यह है कि इस फोन के अंदर अगर आपने ईएमआई नहीं दी ना, तब आपका फोन बंद हो जाएगा, यानी कि रिमोटली इस फोन को वो लॉक कर सकते हैं, आप उसमें कोई भी सिम कार्ड यूज नहीं कर पाएंगे, आपका एग्जिस्टिंग जियो सिम भी चलना बंद हो जाएगा। और ऐसे में आप कॉन्ट्रैक्ट के अधीन रह के अगर पैसे नहीं देते हैं तो आप पे लीगल एक्शन भी हो सकता है। तो दोस्तों इतना सब कुछ सुनने के बाद आपको लगेगा कि भाई इस फोन को अगर खरीदना है तो फाइनेंसिंग ऑप्शन में खरीदने में का तो फायदा नहीं है, एक तो महंगा पड़ता है, ऊपर से लीगल कॉन्ट्रैक्ट है, फोन बंद हो सकता है अगर ईएमआई नहीं दिया, रिचार्ज नहीं कराया तो। तो यहां पे आप सोचेंगे कि साढ़े छह हजार रुपए देके इस फोन को प्रॉपर ले लिया जाए और फिर उसको आराम से इस्तेमाल किया जाए। अगर मैं कहूं कि साढ़े छह हजार रुपए देने के बाद भी ये फोन आपका नहीं होगा, तब आपको कैसा लगेगा? जी हां, यहां पे टर्म्स एंड कंडीशन के हिसाब से जो कि Jio Phone Next की रिलायंस जियो ने डिक्लेयर की है, आप फोन को रूट नहीं कर सकते, आप फोन को कहीं भी किसी को दे नहीं सकते, सेल नहीं कर सकते, आप उस फोन का सॉफ्टवेयर या हार्डवेयर कुछ भी बदल नहीं सकते। तो मान लीजिए कि आपको लगता है कि भाई फोन तो आ गया, अब साढ़े छह हजार की वैल्यू तो निकाल लूं, इस फोन के अंदर अपना यूआई चेंज कर लूं, कुछ और चीजें मॉडिफाई कर लूं, आप नहीं कर सकते, जबकि आपने फोन के पूरे पैसे दिए। अब ये कहां की मतलब गुंडागर्दी है, मुझे समझ में नहीं आता, लेकिन ऐसा भी जियो कह रहा है साफ साफ अपनी टर्म्स में। अगर आप ऐसा करते हैं तो लीगली आप रॉन्ग हैं और आपके ऊपर अगेन किसी भी तरह का एक्शन हो सकता है अगर वो चाहे तो। और एक और बात, अगर आप सोचें कि भाई आपने जियो फोन का रिचार्ज नहीं कराया, Jio Phone Next का, और उसके बाद फोन जो है बंद हो गया, आप सोच रहे हैं कि फोन का सॉफ्टवेयर फ्लैश कर लेते हैं, उसको अनलॉक कर लेते हैं, उसको जेल ब्रेक कर लेते हैं, अगर ऐसा भी आप करते हैं तो वो भी अलाउड नहीं है as per Jio phone next की टर्म्स। अब इस तरह की चीजें कहीं ना कहीं मैंने पहली बार सुनी है कि आप फोन खरीद रहे हैं उसके बाद भी फोन आपका नहीं है, ऐसा लग रहा है कि आप फोन किराए पे ले रहे हैं। दोस्तों एक और हिडन टर्म पढ़ के मैं यहां पे चौंक गया, जहां पे ये लिखा हुआ है कि Jio Phone Next के अंदर किसी वजह से अगर आपके फोन में सिग्नल नहीं आ रहा है, यानी कि आपने फोन खरीदा और वो फोन काम नहीं कर रहा है, उसमें जियो फोन के सिग्नल ही नहीं आ रहे हैं, तो उसकी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी जियो की नहीं है, ना तो वो उसको रिपेयर करेंगे ना उसको रिप्लेस करेंगे। अब ऐसा तो मैंने आज तक कभी नहीं सुना था, क्योंकि ऑलमोस्ट हर स्मार्टफोन कंपनी अपने स्मार्टफोन की फंक्शनैलिटी का एक वारंटी आपको देती है जो कि यहां पे मिलनी चाहिए, लेकिन इस टर्म के हिसाब से अगर सिग्नल का कोई भी प्रॉब्लम आपको होता है तो उसमें कंपनी लायबल नहीं है। दोस्तों अगली टर्म यहां पे यह कहती है कि द रिसिपिएंट, यानी कि जिन्होंने फोन खरीदा है, has no right to sell, lease, assign and transfer और otherwise dispose Jio phone next in any manner whatsoever. यानी कि आप इस फोन को ना तो किसी को दे सकते हैं लीज पे, ना किसी से शेयर कर सकते हैं, ना किसी को ट्रांसफर कर सकते हैं, इवन आप इस फोन को तोड़ भी नहीं सकते हैं, डिस्पोज भी नहीं कर सकते हैं। इतनी तगड़ी टर्म्स यहां पे जियो ने लगा रखी है कि कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि ये फोन नहीं है, ऐसा लग रहा है कि हम इस फोन को लेके जेल में जा रहे हैं। सोचो ऐसा ऐसा मैंने आज तक कभी नहीं होता देखा। बहुत ही गुस्सा आ रहा है ये सब पढ़ के। तो दोस्तों फाइनली ये सारी बातें पढ़ के मुझे तो ये समझ में आया कि सिर्फ इकलौता राइट जो आपके पास है Jio Phone Next को खरीदने के बाद, वो है सिर्फ और सिर्फ उसको यूज करने का, उसकी ईएमआई देने का, और इसके अलावा आपके पास कोई राइट नहीं है, ना तो अपने फोन को चेंज करने का, ना ही उसको रोकने का, ना ही उसकी ईएमआई रोकने का, ना ही उसको सेल करने का, उसको तोड़ने का, उसको डिसकंटिन्यू करने का कोई भी राइट आपके पास नहीं है। तो ऐसे में ऐसा फोन क्यों लेना जिसके अंदर आपको इतनी सारी रिस्ट्रिक्शंस मिलेंगी और वो आपको सहनी ही पड़ेंगी। और यही मैं कहता हूं कि यही चीज गलत है। यहां पे इस फोन को कौन लोग लेंगे? जिनके पास पूरे साढ़े छह हजार रुपए नहीं होते हैं। बहुत सारे देश के लोग हमारे ऐसे हैं जो कि पुअर लोग हैं, उनके पास दो तीन हजार रुपए मुश्किल से सेविंग में होते हैं और वो अपने वो सारे पैसे इसमें दे देंगे और फिर मजबूर हो जाएंगे जियो फोन का रिचार्ज करने के लिए, क्योंकि अगेन उन्हें पता है कि उन्होंने ये फोन कॉन्ट्रैक्ट में लिया है और फोन के पूरे पैसे उन्हें देने ही पड़ेंगे, चाहे उनके वहां पे जियो का प्लान महंगा हो, चाहे सिग्नल आए या नहीं आए, कंपनी की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। और यही मैं कह रहा हूं, यही एक धोखेबाजी है, यही एक स्कैम है। इवन ओवरऑल देखा जाए तो ये सारी टर्म्स सिर्फ और सिर्फ जियो के, रिलायंस जियो के फेवर में है, लोगों के फेवर में नहीं है। इसीलिए इस वीडियो को पूरा देखा है अगर आपने तो वीडियो को लाइक जरूर करना, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करना ताकि उनको पता चले Jio Phone Next का सच। और दोस्तों यहां पे इस फोन को इतना सब कुछ कहने के बाद, मना करने के बाद मैं आपको तीन ऑप्शन भी देना चाहता हूं। अगर आपका बजट सच में प्रॉपर टाइट है और आपको फोन लेना है तो आप बाकी फोन्स भी ईएमआई पे ले सकते हैं। जैसे कि पहला फोन लावा का Z66, ये फोन आपको तीन जीबी रैम के साथ मिल जाता है। सिमिलर स्पेसिफिकेशन से भी ज्यादा बेहतर स्पेसिफिकेशन है, एचडी डिस्प्ले भी है और अगेन नया वाला डिजाइन भी है। आप इस फोन को ले सकते हैं, तकरीबन छह से सात हजार के आसपास ही आ जाता है। अगला फोन है रियलमी का C11, जो कि आप कंसिडर कर सकते हैं। पुराना फोन है लेकिन इसका प्रोसेसर बहुत बेहतर है, जो कि आपको मिल रहा है Jio Phone Next में। ओवरऑल डिस्प्ले भी अच्छा है इस फोन का और बैटरी भी आपको बड़ी मिल रही है। ये फोन भी आप ईएमआई पे ले सकते हैं। इसके बाद थोड़ा सा और बजट बढ़ाएंगे तो आप 9000 तक में माइक्रोमैक्स का इन वन भी ले सकते हैं। इंडियन कंपनी है, बिल्कुल ले सकते हैं। अगर आपको चाइनीज कंपनी का फोन नहीं लेना है, दो फोन्स मैंने इंडियन कंपनी के बताए हैं, लावा भी इंडियन है और माइक्रोमैक्स भी इंडियन है, और ये फोन्स भी आप ईएमआई पे ले सकते हैं। अगर आपको ईएमआई देनी ही है तो फोन के पैसे दीजिए ना, उसको लॉक क्यों कीजिए। और उसके बाद जियो सिम आप आराम से कोई सा भी डाल सकते हैं और इवन कोई सा भी सिम कार्ड इन फोन में यूज कर सकते हैं। तो ऐसे में अपने आप को इंडिपेंडेंट रखिए और इस तरह के Jio Phone Next जैसे जो प्लान है, जो कहीं ना कहीं आपको फंसाने वाली टेक्निक है, इन सब चीजों में ना पड़िए और ना ही किसी को पड़ने दीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।